Good morning students, how's you doing? I hope you are doing well. Dear students, up to now we have completed the reading of the three parts of the chapter number 6. And today on 31st of July we are going to read part number 4 of this chapter. अब तक क्या होता है, जो जोड़ी है वो मील वील के साथ फॉरेस्ट में जाता है, जो फाउन है उसको सर्च करने, ओके। लेकिन उसको वहाँ पे कोई भी क्लू नहीं मिलता है because जो फुटप्रिंट्स थे वो भी नाइट में जो रेन हुई थी हैवीली उसकी वजह से फिनिश हो जाते हैं। रेन जो होती है वो उनको वॉश अवे कर देती है, मीन्स की हटा देती है, ठीक है। अब क्या होता है आगे फोर्थ पार्ट में, क्या उसे फोन मिल जाता है जोड़ी को या नहीं मिलता? Let's read that ahead. Part number 3, okay. Moment directly in front of him startled him so that he tumbled, he tumbled backward, okay. तो जो मूवमेंट जोड़ी के सामने हो रहा था उस मूवमेंट ने जोड़ी को क्या कर दिया, स्टार्टल्ड कर दिया, that means shocked कर दिया। और इसी वजह से वो टम्बल्ड बैकवर्ड मतलब कि पीछे की तरफ लड़खड़ा गया, ओके। टम्बल्ड मीन्स होता है लड़खड़ाना, ओके। ऐसा क्या हो रहा था उसके सामने जो वो इतना शॉक्ड हो गया और टम्बल हो गया। The fawn lifted its face to his. उसने देखा कि जो फाउन है वो उसके सामने है और जो फाउन है उसने अपना फेस ऊपर उठाया। It turned its head with a wide wandering motion and shook him through with the stare of its liquid eye. अब क्या हुआ, उसने जो अपना हेड है वो टर्न किया, किसकी तरफ टर्न किया, जोड़ी की तरफ, okay, wide and wandering motion के साथ। और जो फाउन की जो लिक्विड आईज थी, ओके, उन लिक्विड आईज ने जोड़ी को सुक कर दिया, मीन्स की अंदर से हिला दिया। जो लिक्विड आईज थी मीन्स की उस वो क्या कर रहा था फाउन, वो रो रहा था, ओके। It was quivering, और वो क्विवरिंग भी हो रहा था, that means सीवर हो रहा था, कपकपा रहा था। It made no effort to rise और रन। जो फाउन है उसने उठने और वहाँ से भागने की कोशिश बिल्कुल नहीं की। Jody could not trust himself to move, और जो जोड़ी है वो खुद भी अपनी जगह से नहीं हिल सका, इतना ज़्यादा वो स्टार्टल्ड हो गया था। ही विस्पर्ड, उसने धीमी सी वॉइस में कहा, it's me, ये मैं हूँ, ओके। अब क्या होता है, क्या फाउन उसको आइडेंटिफाई कर पाता है, पहचान पाता है? The fawn lifted its nose, जो फाउन है उसने अपनी नोज उठाई, सेंटिंग हिम, उसको सूंघा। किसको सूंघा? जोड़ी को सूंघा फाउन ने। He raised out one hand and laid it on the soft neck. अब जोड़ी ने क्या किया कि उसका अपना खुद का जो एक हैंड था वो उसने उठाया और जो फाउन है उसकी सॉफ्ट नेक पे वो हैंड रख दिया, हैंड उठाया था, ठीक है।
The touch made him delirious और जो जेंटली इतना सॉफ्ट जो टच था जोडी के हैंड का, उस टच ने क्या किया? जो फाउन है उसको एक्साइटेड कर दिया। He moved forward on all fours until he was close beside it वो जो जो आगे की तरफ़ मुड़ा जब तक कि वो फाउन के पास नहीं आ गया। He put his arms around its body उसने जो अपनी आर्म्स थी वो फाउन की बॉडी के आसपास लगाई। That mean उसे अपनी बाहों में रैप कर लिया। क्या किया जोडी ने? कि जो फाउन था उसको अपने बाहों में ले लिया। A light convulsion passed over it अब जो फाउन है उसमें थोड़ा सा कन्वल्जन फील हुआ मीन्स कि उसे थोड़ा झटका लगा but it did not stir लेकिन वो स्टीयर नहीं रहा। डियर स्टूडेंट्स यहाँ पे जो स्टीयर है स्टीयर मीन्स होता है कोई मूवमेंट करना, ठीक है? तो जो फाउन था उसने अपनी बॉडी में कोई मूवमेंट नहीं किया, हिला डुला नहीं वो। He strokes its sides as gently as though the fawn were a china deer and he might be break it. Okay तो क्या था? जो जोड़ी है उसने स्ट्रोक किया। स्ट्रोक मीन्स होता है अपना हैंड जेंटली मूव करना ओके तो जो जोड़ी है उसने फाउन की नेक पे अपना जो हैंड है उसको जेंटली मूव किया ओके that mean उसने फाउन को सहलाया और इस टाइप से सहलाया कि जैसे तो जो फाउन है वो चाइना का डियर हो ओके जो टच करने से टूट जाए, इतना सॉफ्टली उसने क्या किया, उसको सहलाया। Its skin was very soft जो फाउन है उसकी स्किन कैसी थी, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट थी। It was sleek and clean ये कैसी थी? स्लीक एंड क्लीन थी। स्लीक मीन्स होता है smooth and shiny okay and had a sweet scent of grass और उसकी जो स्किन है उसमें से जो ग्रास है उसकी मीठी सी खुशबू आ रही थी। He rose slowly and lifted the fawn from the ground अब वो उठा और जो फाउन है उसको ग्राउंड से उठा लिया। Its leg hung limply उसके जो लेग थे वो लटके रहे क्योंकि दे वर सरप्राइजिंगली लॉन्ग क्योंकि वो काफ़ी लंबे थे। And he had to hoist the fawn as high as possible under his arms और जितना ऊँचा वो फाउन को अपनी आर्म्स में उठा सकता था, उतना ऊँचा उसने उसको उठाया। He was afraid that it might kick and bleat at sight and smell of its mother अब क्या हुआ? जो जोड़ी है वो डरा हुआ था कि कहीं ये किक ना कर दे या ब्लिट ना करने लग जाए मतलब कि मैमे करके ये रोने ना लग जाए। एट साइट कहीं पे and smell of its mother अगर इसको इसकी मदर की याद आती है। He skirted the clear and the pushed his way into the thicket अब उसने क्या किया, जो क्लियर एरिया था उसके सहारे सहारे वो चला और फिर जो थिकेस मतलब कि जो घना एरिया था जंगल में, उस रास्ते में वो निकल गया। It was difficult to fight through with his burden. जो बर्डन उसके हाथ में था फाउन का, उसके साथ चल पाना थोड़ा मुश्किल था। The fawn's leg caught in the bush and he could not lift his own with freedom. Because क्या हो रहा था कि जो फाउन है उसके लेग जो है वो बुशेज में फंस रहे थे और इसीलिए वो खुद फ्रीडम से नहीं चल पा रहा था। कौन फ्रीडम से नहीं चल पा रहा था? Jody. He tried to shield his face from prickling vines. जो प्रिकलिंग वाइन्स है, जो वाइन मीन्स होता है अंगूर की बेलें, ओके, प्रिकलिंग मीन्स होता है चुभने वाली, जो चुभने वाली अंगूर की बेलें थी उससे जो जोडी है उसने अपने फेस को सील्ड करने का मतलब कि कवच करने की कोशिश की, मीन्स कि अपने फेस को सेव करने की कोशिश की उन बेलों से। Its head bobbed with his stride. अब डियर स्टूडेंट्स यहाँ पे जो स्ट्राइड है, स्ट्राइड मीन्स होता है लॉन्ग स्टेप, ओके। जब आप तेजी से चलते हो तब आप लॉन्ग स्टेप लेते हो ना भागते हुए, ओके। तो जो जोडी लॉन्ग स्टेप ले रहा था उसकी वजह से क्या हो रहा था, जो फोन है, ओके, उस फोन का हेड बॉब हो रहा था, that mean हिल रहा था बहुत ज़्यादा। His heart thumped with the marvel of its acceptance of him. यहाँ पे जो थम्ड है, थम्ड मीन्स होता है sound of heart beat, okay. जो जोड़ी है उसका जो हार्ट है वो बीटिंग करने लग गया था। किस लिए बीटिंग कर लिया, करने लग गया था? With the marvel of its acceptance of him. जो जो जोड़ी है उसकी एक्सेप्टेंस की वजह से, ओके, एक्सेप्टेंस की जो सरप्राइज उसको, सरप्राइजिंग फीलिंग उसको हो रही थी उसकी वजह से। He reached the trail and walked as fast as he could. अब वो ट्रेल, ट्रेल मीन्स होता है ट्रैक, रास्ता। अब वो रास्ते पे पहुंचा और उतनी तेज दौड़ा जितनी तेज वो दौड़ सकता था। Until he came to the intersection with the road home. जब तक कि वो उस इंटरसेक्शन पे नहीं आया जहाँ से वो रोड घर को जाता था, तब तक वो क्या करता रहा, दौड़ता रहा। He stopped to rest and set the fawn down on its dangling legs. अब वो वहाँ पे रेस्ट करने के लिए रुक गया और जो फाउन है उसको उसके डैगलिंग लेग्स, यहाँ पे जो डैंगलिंग है इसका मतलब होता है झूलते हुए, ओके, उसके जो झूलते हुए लेग्स थे उन पे उसको नीचे छोड़ दिया। It wavered on them. Wavered means होता है stress, to move forward and backward, आगे पीछे हिलना, ओके। उसके जो लेग्स थे वो क्या कर रहे थे, आगे पीछे हिल रहे थे। यहाँ पे फ़ोन की बात हो रही है, ओके, जो फ़ोन है वो आगे पीछे हिल रहा था। It looked at him and bleated. अब जो फ़ोन है उसने नीचे उतरते ही जोड़ी की तरफ देखा और ब्लीट करने लगा। ब्लीट मीन्स होता है मेमे का जो साउंड होता है वो करना, ओके, जो गोट साउंड जो क्रिएट करती है उसे ही हम बोलते हैं ब्लीट।
He said enchanted. अब इस उसकी जो मिमियाने की जो आवाज़ थी उससे एंचेंट होके, that mean मंत्रमुग्ध होके जो जोडी है वो बोलता है, I will carry you after I get my breath, कि मुझे सांस आ जाने दो, उसके बाद मैं तुम्हें उठा लूँगा। Dear students, that's it for today. आज के इस पार्ट में क्या हुआ कि जो जोडी है उसको फ़ोन मिल चुका होता है, ठीक है। अब वो घर पे उसको लेके जाता है, घर पे जाने के बाद उसकी मदर एक्सेप्ट करती है या नहीं करती, ओके, या फिर वो बहुत सेफ्टी से घर पे पहुंच जाते हैं या नहीं पहुंच पाते, उनको ट्रैक में मीन्स कि वे में कुछ और प्रॉब्लम्स भी आती है क्या। To get to know that we will read this chapter ahead tomorrow. That's it for today. See you in my next lecture.